Hi everyone, you are watching serial Siyapaa, जहां पे देते हैं हम आपको आप ही के फेवरेट शो से जुड़ी जानकारी। चलिए बात करते हैं टीवी सीरियल yrkkh कि आने वाले एपिसोड की। तो शो की कहानी में आप देखने वाले हैं कि मनीष बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं स्वर्णा और सुरेखा से मिलने के लिए। स्वर्णा सुरेखा भी यहाँ पर मनीष को बहुत ज़्यादा एक्साइटेडली देखते हैं। मनीष कहते हैं कि मैं अब इंतज़ार नहीं कर सकता रूही से उसकी ज़िंदगी के बारे में बताने के लिए। स्वर्णा यहाँ पर सोचती है कि वो भी रूही से बात करेगी, वो कहेगी कि मुझे याद है कि अब Armaan मैरिड है। स्वर्णा कहती है रूही से कि तुम्हें Armaan को भूलना होगा। Abhira सजेस्ट करती है कि रेडी हो जाए। यहाँ पर Armaan डिसाइड करता है कि वो उसकी मदद करेगा। Abhira Armaan की मदद लेने से मना कर देती है और Armaan Abhira को रेडी करता है। रूही भी रेडी होती है। Armaan Abhira को एंकलेट पहनाता है। Abhira Armaan के प्यार में और गिर जाती है। वो दोनों एक आई मोमेंट शेयर करते हैं। रूही यहाँ Armaan Abhira को देखने ही वाली होती है कि कियारा इंटरप्ट कर देती है रूही को। Armaan कहता है कि Abhira तुम क्यूट लग रही हो। Abhira शर्मा जाती है। चारू यहाँ देव से कहती है कि क्या आप मेरे साथ गणगौर सेलिब्रेट करेंगे? देव कहता है कि नहीं, मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। चारू कहती है कि ओह, मैं तो भूल गई थी, मुझे कोई आइडिया नहीं था, लेकिन मैं अब अपनी घर की जो रस्में हैं वो फॉलो करना चाहती हूँ। वो देव को इंसिस्ट करती है कि उसके साथ गणगौर पूजा करे। देव यहाँ पर फाइनली रेडी हो जाता है ये सेलिब्रेशन करने के लिए। संजना देव और चारू को देखती है। देव कहता है संजना तुम्हारे पास अब कोई हक नहीं है मुझसे सवाल करने का। संजना कहती है देव से तो, तो तुमने चारू को चुना है अपने बेटे को। चारू संजना से कहती है कि तुम देव सर को उनके बेटे से सेपरेट मत करो। तो वो डिसाइड करती है कि अगर ये कंडीशन है तो मैं उनसे दूर रहूंगी। माधव यहाँ विद्या को रेडी करता है। विद्या को पता चलता है कि माधव ने भी फास्ट रखा है। संजय डिस्कस करता है केस। काजल यहाँ पर संजय से कहती है कि आप भी तो रेडी हो जाइए। संजय उसे डांट देता है। क्रिश यहाँ पर काजल के लिए स्टैंड लेता है। संजय आर्ग्यू करता है क्रिश के साथ। क्रिश कहता है कि आपको संजय जी के बारे में भूल जाना चाहिए माँ। संजय अपना हाथ उठाता है क्रिश के ऊपर। क्रिश यहाँ पर बहुत ही कड़वा और तीखा रिप्लाई करता है। काजल उन दोनों को रोकती है लड़ाई झगड़ा करने से। पोदार्स रेडी हो जाते हैं गणगौर सेलिब्रेशन के लिए। Abhira चारू से कहती है कि तुम फैमिली से देव के सर के बारे में बात करोगी। चारू यहाँ Abhira से कहती है कि ठीक है, मुझे थोड़ा सा टाइम चाहिए। रूही यहाँ चारू और Abhira के डिस्कशन को सुनती है। Abhira कहती है कि चारू तुम जाओ। Abhira आर्ग्यू करती है रूही के साथ इसकी बात सुनने के बाद। बाद में वो कहती है कि रूही तुम यहाँ पर बिल्कुल भी इंटरप्ट मत करो क्योंकि ये मेरी बात है। मनीषा को पता चलता है कि रूही ने आई लव यू नोट लिखा है Armaan के लिए। मनोज यहाँ मनीषा से कहते हैं कि क्या तुम ये प्रूफ कर सकती हो कि ये उसी ने किया है? सबके सामने डिस्क्लोज करने से पहले सबूत है कुछ पुख्ता। रूही या मनीष से मिलती है, Abhira छुपती है मनीष को देखकर। मनीष यहाँ पर Abhira को भी आशीर्वाद देता है। किडनैपर कावेरी को धमकी देता है। चारू और कियारा यहाँ पर डांस करते हैं। रूही थोड़ी सी ऑकवर्ड है क्योंकि वो Armaan के साथ गणगौर सेलिब्रेट करना चाहती है। Armaan भी ऑकवर्ड हो जाता है, वो Abhira को देखता है। रूही यहाँ पर जेलस हो जाती है Abhira और Armaan को रस्में करता देख। Abhira यहाँ पर Armaan का जो नाम का दुपट्टा है वो खो देती है क्योंकि रूही उसे चुरा लेती है। यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रैक में। साथ में आप देखने वाले हैं कि कैसे रूही फाइनली यहाँ पर चुराने में दुपट्टा Armaan के नाम का सक्सेसफुल हो जाएगी, तो वहीं Armaan को अपने मन की भावना बताने के लिए Abhira स्टैंड लेगी। वेल, क्या लगता है, क्या यहाँ पर सक्सेसफुली Abhira अपने दिल की बात कह पाएगी अब Armaan से? कमेंट कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।